हेलो एब्रीवन, सो कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में आप लोग लिए बहुत ही यूजफूल सा टिप्स एंड हैक लेकर आई हूँ जो की आपके कीचन के कामों में और घर के कामों में बहुत ही हेल्फ करेगा तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सेर करना मत भूलिएगा तो चलिए वीडियो को करते हैं सुरू आज का मेरा सबसे पहला है थैले को लेकर जैसा कि आप सब जानते होंगे कि जब भी हम मार्केट जाते हैं तो इस तरह का जो थैला होता है जोला या फिर थैला या फिर जो भी आप बोलते हो हम लोग तो जोला बोलते है या फिर थैला दोनों ही बोल देते हैं तो यहाँ पर देखिए इस तरह का जो थैला होता है हम सभी के घड़ों में होता है और यह जब इस तरह के से फैल कर मतलब फैला हुआ जब रखते हैं न कहीं पे भी तो हमें मार्केट ले जाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है और हम जब भी मार्केट जाते तो न्यू इतने की जंजट ना हो पैसा वेश्ट आपका दुबारा से ना हो अगर आपके घड में सारा जो थैला है वो अच्छे सा और्गनाईज करके रहेगा तो आपको लेके जाने का भी मन करेगा और बिल्कुल भी मतलब कि आपको खड़ाब फिल नहीं होगा ऐसा नहीं लगेगा क मैं आपको बता रही हूं जैसा कि आप सब वीडियो में देख रहे होंगे इस तरीके से बहुत ही इजी सा टिप्स में आपको बता रही हूं इस तरीके से अगर आपके घर में कोई भी थैला हो जैसे कि यह देखिए यह कौटेन का थैला होता है जो कि बहुत ही ज्यादा बहुत ही soft होता है इसे हम इस तरीके से 2-4 बार मोरेंगे उसके बाद हम इस तरीके से जैसे rubber लगाते है उस तरीके से इसका जो डंटी होता है उससे 2-4 बार हम इस तरीके से इसको मोर देंगे तो इसको मैं डंटी बोली आप लोग ये confuse नहीं होएगा कि ये डंटी किसी चीज का है जो थैले का जो रहता है ना पकरने वाला उसको हम लोग डंटी बोलते हैं तो वो मैं इसलिए बोल दी आप जो भी बोलो तो इस तरीके से अगर आप सारे थैले को यानि जोले को अगर फोल्ड करके अच्छे से और्गनाइज करके आप अपने कीचेन में या फिर कहीं पे भी कबाट में भी रखेगा कोई भी थैला तो आप जब भी मार्केट जाएगा तो आपको बिल्कुल भी मतलब कि ये सा रेसिपी बदाम की चटनी की रेसिपी जो कि मैं आप लोगे साथ पहले भी सौट्स वीडियो में सेर कर चुकी हूं तो उस वीडियो में मुझे कुछ लोगों ने कमेंट्स किया था कि ये बदाम नहीं मौंग फली है ऐसा मैं जानती हूं कि इसे बहुत सारे लोग साथ नहीं बता सकती थी तो मैं ज्याद तरह इसे बदाम भोलती हूं इसके लिए मैं आप लोगों को बदामी बोल दी जो होती है ना कीचेन में एनी टाइम रहती है और हमें ना कीचेन बिल्कुल भी गंदा पसंद नहीं पड़ता है खास करके सिंक एरिया अगर आपका सिंक जो है बार बार जमता है मतलब किसमें पाइपलाइन के वज़ा से जो पानी है वह जम जाता है इस तरीके से आपके क्लीन करें इसको तो आपको बिल्कुल भी पैसे खर्च करने की जरूत नहीं है आप इसे घर में क्लीन कर सकते हो बहुत ही यूसुल टिप में आपको बताने वाली हूँ आप वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा आपके लिए बहुत ही हेलफुल होने वाला है अगर पानी जो है एकदम धीरे धीरे जाता है और ऐसा जब हम लोग नहां फिच के आते हैं काम करने कीचेन में और दुबारा से जब ऐसा जंजट होता है न तो किसी को भी पसंद नहीं है कि इसको किलीन करें नीचे से पाइप लाइन को छुए गंदा बिल्कुल भी पसंद नही तो ये जो दत्मन है न मार्केट में भी मिलता है और ऐसे बहुत जगह इसका पेड़ भी रहता है अगर आपके पास है आसपास में तो आप इस तरीके से दत्मन को तोड़ कर लाइए या फिर अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट से भी ले सकते हो या फिर ऐसा कु इसे मैं छील ली हूँ ये देखिए इसका जो अंदर का जो मतलब की डंटी होता है नीम का वो बहुत ज्यादा मजबूत होता है उसके बाद आपको क्या करना है पतला सा इसको बनाना है इतना पतला आपको बनाना है ताकि जो पाइप लाइन का होल है उसमें अच्छे से जो चिल ली हूँ और इसको आपको पूरा वाइट करना है इस तरीके से अगर आप वाइट की जागा तो पूरा ये चिकना हो जागा बिल्कुल भी खुरदड़ा सा मतलब की दर दरा खुरद़ा ऐसा होता ना मतलब खर-खर टाइप से उस टाइप से नहीं रहेगा ये पूरा चिकना हो जागा मतलब एकदम क्लीन इस तरीके से देखिए मैं इसको कर ली हूँ दूसरा पहले से मैं करके रखी थी और ये बिल्कुल एकदम क्लीन है मतलब की एकदम चिकना सा रहता है बिल्कुल भी खुरद़ड़ा नहीं रहता है तो इस तरीके से आपको करना है इसी जो होल होता है सिंक में उसमें हम इस तरीक지 से डालेंगे जहां पड़able आपको दिखे ना खासटब आपको बीच वाला जो हो लहां इस तरीकिए से आपको दो चार बार पांच बार दस बार जितना मतलब ज्यादा आपको लग रहा है कभी कभी क्या होता नहीं कचरा फॉस्स जाता है उसके वजह से हमें लगता है कि पाइप फी खड़ाब हो गया है इसके लिकेज हो रहा है या फिर कुछ भी प्रोबलम हो सकता है क्यों ये जामें बहुत ज्यादा जणजट हो जाता है इसको clean करना तो बहुत ही simple सा tip है आपके लिए बस आप इस तरीके से żylocky को चार-पाँच बार आगे पीछे आगे पीछे मतलब इसमें डालिए निकालिए इस तरीके से जिस a Magnum में जा रहा है न उस होल में ही डालिएगा जिसमें नहीं जाड़ा उसमें जवरदस्ती आप मत किजिएगा तो इस तरीके से आपका जो सिंक है वह क्लीन रहेगा अब चलते हैं यह देखिए नेक्स्ट जो होता है ना घड़ में बेसिन उसको भी हम इसी तरीके से क्लीन तो आप एक बार ना बेसिन का जो pipeline होता है अउस होल को भी इस तरीके से जरूर से ही क्लेन कीजेगा ताकि जो है जो है बाज-वार ये फसे नहीं पनी और जब पनी फस था तो फोती बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता इस तो इस तरीके से सेम आपको सिंक जैसे कि मैंने आपको बताया कीचेन सिंक वैसे ही आपको बेसिन को भी इसी तरीके से क्लीन करना है ताकि पाइप में बिल्कुल भी कोई कचड़ा ना फसे इसके लिए आपको इस डंटी से आपको साबधानी से करना है ऐसा नहीं कि आप इसक कौन सा लगा मुझे कमेंट करके जरूरू बताइएगा और फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स एंड हैक वाली वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और ज्यादा पसंद आता हो हैल्फुल ल